जैसे बसंद की हवा चलते ही सुनी डालिया खिल उठती है वैसे ही शीव का नाम लेने से आत्म में आनन की गंगा बै उठती है शीव का नाम ही अंगिनत सुखो का उद्गम है उनका ध्यान ही जन का दुख हरने के लिए परियात है विसाक्षाथ उनके निवास्थल के दर्शन हो जाए तो इसे परंद सौभा के ही कहा जा सकता है महाशिव रात्री को लेकर बगवान शीव से जुड़ी कुछ मान्यताएं प्रचित है ऐसा माना जाता है कि इस विषेश दिन ही ब्रह्मा के रूद्यरूब में मद्धिरात्री को बगवान शंकर का अवतरन हुआ था वहीं यह भी मान्यता है कि इस दिन भगवान शीव ने तांडव कर अपना तीसरा नेतर खोला था और भ्रमान को इस नेतर की जुआला से समाप्त किया था इसके अलावा कई स्थानों पर इस दिन को भगवान शेव के विवा से भी जोड़ा जाता है और ये माना जाता है कि इसी पावन दिन भगवान शेव और मा पार्वती का विवा हुआ था वैसे तो प्रतिक माह में एक शिवरात्री होती है परनतु फालगुन महा की कृष्ण चतुदशी को आने वाली इस शिवरात्री का अत्यंत मात्व है इसलिए इसे महा शिवरात्री का जाता है वास्तर में महा शिवरात्री भगवान भुरेनात की आरादना का ही परवा है जब दर्मत्रिमी लोग मादेव का गिदी विदान के साथ पूजन अर्चन करते हैं और उनसे आशिरवाल उपरात करते हैं इस दिन शीव मंदिरों में बड़ी संख्या में बक्तों की भीर उमड़ती है जो शीव के दर्शन पूजन कर खुद को सवभाक्यशाली मादते हैं माशिराती के दिन शीव जी का विदिन पवित्र वस्तों से पूजन एवं अभिशेद किया जाता है और बीवपतर गतुरा अभीर गुलाल बेर उम्बी आली अर्पित किया जाता है भगवान शीव को भांग बेहद प्रिया है अतहर कई लोग उन्हें भांग भी चड़ाते हैं दिन बर उपवास रखकर पूजन करने के बाद शाम के समय लोग फरहार किया जाता है आज महाशिवरात्री के इस पावन अवसर पर हम कुछ विशेश लोगों से कुछ खास बादचीत करेंगे और समझेंगे कि इस पवित्र दिन की क्या विशेश महिमा है मशकार दर्शक मित्रो स्वागत छे आपनू दिव्यान न्यूस चैनल माँ आजे महाशिवरात्री, महाशिवरात्री एटले एक वो पर्व के सव खूब आ पर्वने मौज करेंगे शिव माई थाई जाए शिव जी नी भक्ती आर्ती करीने लाई मा आखो दियस मस्त नने मगन रहे शे तो दर्शक मित्रो आजे आँ विशेष कारेक्रम मा जरा शिवरात्री नो दिवस चे तो शिवरात्री नी सु महिमा छे शिवरात्री न विशेष घणी बदी जानकारी लेव माटे आजे अमारी साथ है उपस्तिच्चे पंडित देवरत आचारी जैशी कश्यप जी तो ओडर्शक मित्रो आप सवोने शिवरात्री निसुद कामना अनि jái maadey ओड़ा तो मारहु परश्न है शिवरा크ी महा शिव रात्री आमं तो हिंदु धरममा थे ठेज कोटी देवि देवताओ परल शिवनि के अलग़ महिमा तो शिव नी आ रात्री निसु महिमा औरे क्ए वे शीवजी ने आपने जानिये छे एमनु निराकार और शाकार बनने रूप छे एम कथा छे के क्षिर सागर मा भगवान विष्ण सयन करदा त्यारे एमनी नाभी माथी कमड निकड़े और एक कमड मा भ्रह्मा जी आता पुरां कथा अनुषा ब्रह्मा जी पोता ने श्रुष्टी ना करता माने क्ये स्रुष्टी में उतपन करेा और विष्णू ऑन के के ब्रह्मा जी ने में उतपन कर्या अज़िए एक बदने देव dew एक विजहा साथे दलिल चार्चा मा उतरआ तो उग्रता वधी त्यारे ए बनने नी वच्चे एक अगनी स्तंब प्रगट थयो, अगनी स्तंब, यह अगनी एटले तेज नू आपने कहिए, तेज नू आक्कु जेले स्तंब कहिए थांबलो, लिंग नू आका ए प्रगट थयो, स्वरुप आकु उभू थयो, अबे ए प्रगट थाई गया, क्या जुदू छे, यह मा थी आ शिवरात्री नी रात्री ना समय आगनी स्तंब, मा थी भगवान स्विव जी पोते प्रगट थया, पोतानू साकार रूप उत्पन करूँ, यह मैं क्यवाज एक शिव जी निराकार छे ने, निराकार ने एक लिंग उपनि सदों मां कहलू छे के अंगुष्ठ मात्र, यह अंगुठा जेतलो जीव आत्मा परम चैतन्या दरेक नी अंदर होई छे, यह पनो शिवलिंग नो जाकार, आपने अंगुठा नो जो आकार जो यह तो आकार शिवलिंग नो होई, यह इसाब यह शिव जी प्रगट खाया, अने बन्नेवने शांत करी ने कहुँ, के तमारा बन्ने मा जे रूप छे चैतन्या छे ते मारू छे, अने ते उच्छू, एटले के आपना त्रणेव मां कोई जग्या कसोज भेध न थी, एटले त्यारे बगवन सीव जी जे उपदेश आपयो, ते एवा कारिया, एमने चलावानू काम ते शीव करी रहिला छे, अहिए शीव नो अर्थ एक बगवान अर्थ न थी, परम चेतना जनाती एक्टिव थाए, ए शीव जी ए शब्द छे, एमना माटे सदाव शीव सब्द वप्राय छे, परम शीव सब्द वप्राय छे, चैतन्या शीव जी नी पूजा, एटला माटे थाएज के रात्री ना समय आ जे एमनू लींग रूप प्रगड थाएलू ब्रह्मा जी अने भगवान विष्टूनी समग से, एटले वीजी कथा एवी छे, के शीव जी ना हिमलाय पूत्री, पार्वती, सती साथे, लग नजे थाएला ते महा सीव रात्री ना दिव से रात्री ना समय मा थाएला, कांके सीव जी नी जे गण केवाई बदा टोडी, एमने भूत, प्रेत, वेताल, वीर ए बदा गणेला जे, एलोकोर ने रात्री प्रिया हो, एकले बगवान एमना भक्तों ने खुश राखवा माटे, आनंदमा आएला अमाटे रात्री है लगना करेया, और एत ले शिव रात्री मनाभवा मा आवे छे। गणी वस्तु एभी पन होई शके मनुश्यों चड़ावता होए कि अग्यात होए कि आ वस्तु ना चड़ावी जोए तो ए थोड़ो दर्शकों ने समझों के विगत वार जुई है के सीव जी ने कई उद्रव्या चड़ाववा थी आपनी कई कामना फोलन थाई पूजा कर ला थी हमने कई कमढव उजुई है दुनियादारी नू जीवन चे बदा कई सन्यासी सीव जी पोते वाइरागी चे पने भक्तों बद्दा धन्वान होई रावन परम शीव भक्त के वाई आखी सुवर्णानी लंका इने उभी कर लिया और बगवान राम जेवा र जी पाईश्वर ये वाड़ा होई तो आपने संसरीक कामनाओ हो होई इच्छा हो होई मनुष्यने स्वाभाविक रिते बाड़क पोता ना माता पीता ने खूस राखवा गणियुखत पोता नी चोकलेट एमने आपे कि पोता नी कोई वस्तु एमने दर है यहने खबा जिक तो निर्मन बन्थी तुमारी भक्ति कर पर यहां अपने प्रतिक रूपे के भगवान मारे तो मारा चोक्राना लगन नथी था ता तो एनू कहीं करूँ छे कि मारे घरवाडी आते क्लेश चाली रहलो छे एनू करूँ छे कोई कैसे मने दंदा मां तकलिफ हो आवी गई छे तो मारे अमधि नीराक्न जो भगवन तो मारू मन शांत थाए एना माटे तने जे जो यह आप हमेशा हर हमेशा हर हाल में खुश रहना भगवन सिव जिया अपने साथ कि तमारे दरेक रिते दरेक समय तमारू मन जो आननदमाने खुशी मान तो थारी उपासना मने फडशे तो एटले स्रीव जी नी उपासना माटे अर्चना माटे जे द्रव्य उप्योग करवाना ते आपने जुए तो दाखना तरीके कोई ने धन प्राप्ति नी इच्छा होए पची हमके मानसो मने बदा वाद करूपन हर्दूत करें काडी मुंके छे पची मने जे मान मलवू जो करवानू मद एमना सिवलिंग ने लगावानू चड़ावानू बन्योकरी शकाई एक वस्तु जे के सिव जी अगनी स्तंब छे ले अगनी ने ठंडू पाडवा माटे जल जुए यह जारे कईपन पूजम करिये तो सुथी पहला पाणी नी धार करवानी पाणी नानी धार क करिये एकले जमनी पर जड़ा धारी राके विक सतत पाणी टपका करे कांके पोते अगनी स्वरूप छे यह थंड़ा राखा पड़ा थंडक राख़ी पड़े तो यह दक्ष प्रजापती ने हे रिते अन्ने बद करे लो आकरोश्मा आवेश्मा है सिव जी पोते बोड़ा थाई एना थी लोकों मा लोक प्रियाता बदे है सिव जी ने दूध प्रिया चे दूध चड़ाविए एटले सिव जी दूध ने स्वास्थ्य वर्दर गणे लूँ छे तो सिव जी तमने स्वास्थ्य आपे जे बीमार होई तकलीफ होई जन्ने आरोग्यस आरूब है आरो थाई ने अवरोध आवे आई विदियातले हमनी मेडिसिन टेक्निक बदी करवी वड़ाई चता गणियों खट फेल जाए तो सिव जी के के बाई तू मने दर्रोज दूध नो अभिशेक कर दूध चड़ावू तो सिव जी ने सांत मन्ति स्वस्थ चित्त थी प्रार्शना करता करता हुचे दूध चड़ावा माहवे तो संतान बाबत ना जे अवरोध होए ते दूर थाई एवी रिते कोई ने बीख होए के मने गमेत्यार मुरुत्यों आई जासे घणालोपन एओ डर होई फोबिया होई क्यों आम थे इस तो मन आम थे जासे तो ए दूर करवा मा करने चन्दर कर अठे दूर कर दूर कर अपै दूर डूर कर राखें तो मने ज attendant कर दिंद के चञर करू होए चंचरता अचान फैनर करूँ होए तो श्रीव जी ने दूर कर दूर करो évidemment कि दूर कर दने कन sophomore द्लस डर जे धो कि ते मलें चान्दर אל थे जाणका करतते शस ह् तो आपने रसदार गमें तो यह आपने रसदार बनावे संपन्नता आपे पती पत्नी ने के विरोधत है हुआ तो बनने वक्ष नो प्रेम जामे ना माटे पन सीवी जी ने दही चड़ाववानू दांपते सूख माड़े विजी वस तुझे के मन अशान्त ब्याचन रहतू होई कारण वगर भई लागे डर लागे अंदर वह वैसी रहवन मन थाई एनने आदिना साइक्याटिस्ट डिप्रेशन के तो आदिप्रेशन जेने आवतू होई उदाशिंत लागती होई तो हमने सीवी जी ने दही चड़ आ करवा थी चोक अहुग समय और शीव महित उने करवा चांट अब आपने उने साथ होई हो वह चाई के सेवी जी चड़ाओ चुल्याए जांड़ाना बिलाजिक्त बढ़ितावां जू अब लिखा हो स्गाई होई तो आपन गायाई आपन गायाल ऑन पन अगाई खाई उ तो शीव जी ने घी नो अभिशेक करो, घी चड़ावू, काम अटकता होई, तो अवे जुए के कोई दर्वाजो बन छे खुलतो न थी तो प्यलवान होई, धको मारे दर्वाजो कुली जाई, तो ए जे छे कार्य अटके एमा अवरोध आवे, दूर करूँ होई, तो पन लिफो थाई, तो ए कमजोरी दूर थाई, अने मोजेकल उतरी गएलू होई, उदाशिन थाई गएलू होई, तो ए तेज वदे मानसमा, यहना माट्या सीव जी ने, पोताना हाथ थी, यहना सीव लिंग ने, घी लगावानू, चड़ावानू आथी, सरीर सोष्ठाव अधे कार्यना अवरोध दूर थाई, अने तेज वदे, सरीर मार कमजोरी होई ते दूर थाई, यह कमजोरी ऑटोमेटिक दूर थाई उने, तमारू मन एवा विचारो तरफ लही जाए, तमने एवा काम करवानू मन थाई, वा बोजन लेवानू मन थाई, जयना थी तमारी कमजोर सभाषी अधिया लुटा के दिन्हें दूर थाई सकारत्मत विचारो सवत को अटमेटिक आवे और अगरीक को लों यहाए तो उख शूख शुर्या बनने प्राप्तकर्वा करवा जोता होए तो सीव जी ने साकर छडवा आदा चडवाए ने इना थी अईश्वर्या मढ़ हो अपने कार्य शफर्ता थाये। सिव जी ने अतर चडववाहमावले। अतर शुगणदी। अतर यह अतर नहें। सिव जी माटे अमुगप्रकार न अतर न प्रयोक कर हुआ। तो स्कंद सिव जी ने चालतूby। चंदन नू अत्तर लईशकाई, गुलाब नू मोगरा नू लईशकाई, ठंडक आपे, केवडो फक्त आपने जानिये चेम केवडात रिजना दीवसे हर्तालिका अफ्रज्य ब्यानो करे, त्यारे जो सिवजी ने केवडो चड़े, नहीं तो निचे सिवाय केवडो चड़तो ना थी चड़ावता ना थी, आ अत्तर यह उचेके वदेश सुगंद फ्यालावें, ये ना थी मानस ना विचार पवित्र थाई, विचारो मजे मलिनता होई, गणि बेठा बेठा मानस ने विचार के फलाणाने आम करी नाखू, फिलाणाने तेम करी नाखू, तो अंदर अ सुगंद ना अर्थे हो चेके तमने खूशी आनन्द मले, और दीमे दीमे घेन चड़े, ये म के वाई चेके आज आरे गुलाब ना अत्तर लगावा माँ अथा, गुलाब ना प्रयोक्करवा माँ आवे तो दीमे दीमे मिठी निंदर आई जाए, अने एटले आने आवी निंदर माँ पोड़े गया जाए, तो ए प्रकार नू आज अत्तर भगवान ने चड़वा माँ आवे, तो मानस ने लगनमा जे अरोध थाता होई, ते दूर थाए, शाया सूख मड़े, ये सब्द ये अत्तर माटे अत्तर ना संदवे बगवान स्रीव जी ने अजो आगाना द्रव्या जो आपने इच्छा होए, तो आपने अनी बात करिये कि विजा सुख सुख चड़ी शके, शीवराति ना दिवसे विशेश, ये करवाति, ये करवाति सु थाई के भले तमे आखु वरस सीव जी नी पूजा करो के न करो, पन सीवराति रिये समय का आपने रजानों दिवसे, तो आपने आ पूजन करिये ना जेजे आपनी पासे मड़े वस्तु बगवन ने अर पन करिये, तो आपना मननी सुद्धी थाई, जैना थी आपनों कारिया वने विचारों सुद्ध थाई, ये वे ते सुगंधी तेल आवे छे, खुलेल के ने, चंदल नू तेल लेवा बदा तेल आवे, ये तेल चड़ावे तो धन वृद्धी थाई औने शुखनी वृद्धी थाई, मनमा जै आपनने दुखना विचारों आवता होई, तेल दूर थाई, औने दुखना विचार दूर थाई तो एनी जग्या लेवा माटे शुखना विचार आवे, बगवान ने, सिव जी ने फूल चड़ावा मार, फूल पूस्प, सफेद अथवा लाल गुलाब ये चड़ावे, बीजा फूल गुलाब, सिवाई ना बीजा लाल फूल चड़ता न थी बगवान ने, फूल धरावा मार आवे, तो काम दंदो ना होए, नो ना होए, तो सिव जी ने फूल चड़ावे, बूलाब नो फूल, सफेद अखड़ा नो फूल, के धंतूरा नो फूल, इवा फूल चड़ावे, तो ए चड़ावे तो ये नोकरी नी इच्छा होए, कोई जगे है सारी मड़े, तो ते पूरी थाए, बगवान ने फक्त फू नो फूल चड़ावा थि, तो इस अखड़ावे, इक्षू रस ने क्या चूए, संस्कृत मा, सेड़ी नो रस मदूरता मकारा, सेड़ी मां बधेज मदूरता चे, इतलि रस जा रहे बगवान ने आपने चड़ावे, तो ए संपन्नता आवे, संपन्न सब्दा आपने हमाज तो यह संपन नता आवै, कांगि कुरुपन ता होय, पाइसा होय, धनवान होय, जरूरी नथी। नाती। मैंनमा एंज़्ञावा, मैंने 15 लाग कमा अट पांचा जार र्कोई ने दान करवा नहीं उते निम्य जरू नती। विखारियों ने दान आपनार पांच रुपया आपतो है ते भी विचार के सारा हांच पढ़या दारुनी भाटली खोल से लिए महारे पांच रुपया न थिया तू हुगाम चिंता करें सिवजी ना भक्तों छे बदा सिवजी ना गणों छे ए बद्दा जी बांग ने धतूर बदू ए तो नसानों सेवन करा जे ए ताहरो विशाई ना थिवाए पर आ कृपण था तो ए नी जग्याय संपन्नता आवे संतान नी प्राप्ति थाए कुटूंबो मात त्यारा जग्डा जुवा माड़े बायो बाही ना जग्डा होए बाप दिकराना जग्डा होए तो ए दूर करवा माटे पन सेवडी ना रस्ती शिवजी ने अभिशेक करवानों मिलकतनों विवाद होए कौट कचेरी मां कोई चालतू होए तो एमां आपनी तरफेण मां आवे और आपनने कोई सारू सुख मड़े एना माटे सेवडी ना रस्ती शिवजी ने अभिशेक करवानों होई छे बहु महत्वनी वाद जे त्रिगुणात्मक प्रकुरूती छे सात्विक, राज्यश्विक अने थामसीक एना प्रतिक रूपे त्री दल एतले के बिली पत्र थे बिली पत्र सुख जी ने अक्जंत प्रिय चे एनि पाचनी कथा चे आपने पची जोईश्व पन बिली पत्र सुख जी ने त्रन पाधळानू होई ए चड़ाववानों छे पांच नूपन चड़ावी शगाई अन्ने वु एक नी त्रन चड़ाववान। एक कड़वय। इसाओ स्ट्वा गुण मातीं मातंि इसी राजोगु न पेमाती पूजह घुद्र चाड़ावरें। शाववानू हम स्वाश्व प्र्रांट के लित विद्ण बिली पत्र चेड़ावान। बदा जे गिल्ट के वाई, ते गिल्ट बिली पत्र चड़ा वाथी दूर थाई, संतान नी चिंता होई, चोकुरु मनतु नथी, चोकुरु तोफान करा छे, यहने कहिए ते मानतु नथी, अत्यार वह जो अमड़ा, कांके अत्यार नो यूगे हो छे, के लो बाळकोने टोट पर्मी सीव करी दीदा, तमारे जेम फावें चालो रहें, अमारे कोई कोई सोचल मीडिया में कोई लखेलो के अत्यार फोर जी आवी फाव जी आवे, तो हमारा जमना भूरु जी अता, एक ठप्पो मारे, यह तले बद्दू अर्कू थाई, आजे ए बात न थी, पर संतान आपने आमज आपने आरीते कशु सजा आपया वगर सारा करवा छे, तो स्रीव जी ने त्रम बिली पत्र अवस्य चड़ावा, नियमीत जो चड़ाव मां आवे, तो संतान वाबते जेकोई आपने समस्या लागती होई, गणियों करतो गणान संतान समस्या रूप लागे, तो ए समस्या दूर थाए, संतान सारा थाए, और कोई संकट आवलो होई आपने करतो तो ते दूर थाए छे, स्रीव जी ना बिली पत्र मा विशेश महिमा, आगर जुए, तो स्रीव जी ने भांग, धतूरो, आकड़ो, आपधु प्रिया, आम हन्मान जी ने आकड़ो चड तो आब अधी वस्तोवाद, आम तो जहरी कह वाई, नशाकारत, जो वदार प्रमण मा लेवा मा वाई तो मानस नू देह पात थाई जाए, तो भांग, धतूरो, स्रीव जी ने चड़ावनों, आपड़े एनो उप्योग नथी करवानों, एन अथी टेंशन दूर थाए, मा जरू नथी होती, आपड़े हुआ करें, चित्त शांत रहाना टेवाईलू नथी, मननी प्रकुरूती ये भी थाई गई, कहने काम जूईये, जूईये, तो कही नथी आपता आपड़े, तो आउं काम हें करें ते, टेंशन उप्भू करी आपड़े, नवा काम उभा करें, तो ये टेंसन दूर थाई, स्थिर्ता जे आपने जूहिए के भाई मुं सांती थी 10 मिनिट ब्यासू, तो ये जे स्थिर्ता छे आ भांग धतूरो भगवन ने चड़ाईये तो आपके चंचरता होई मानने, चितनी चंचरता होई, अस्थिर्ता होई मननी, ये वदू दूर थ मानसने गणियोखत कुटेवव लागिरी हो, जुदी-जुदी, तो ये कुटेवव थी मुक्ति लेवी होई, तो भगवन ने आवे वस्तूव चड़ावनी, आपकडो भांग धन्तूरो, पछी सोभाग्य द्रव्य जनकी देला, अभिल गुलाग ये चड़ावे, तो कोई विवाद थी हो, कोई नी साते गेर समद थी होई, मित्रो, आपने गणियोखत नानी नानी वाइतमा विवाद थाई जाए, तो ये विववाद दूर थाई जाए, कौर्ट कचरी चालता होई, तो केशम आपने फायद थाई जाए. सिव जी, बोलू. अपड़े आ तमें जे कईू काटला बदा द्रवियु चड़ावा ती सू-सू फाइदा थाएछे, अनो केंटी चीज वस्तु होती शिव जीने आनांदावेने आपने फड मालाशे, यह वेक्ती पूजा अर्चना करेछे, तीवी आस्थाने लईने अजान आपने जुई है तो इभी 5-6 साथ वस्तु हो शे कि जहनो प्रयोग शिव जीनी पूजा मान न करो, एक्छे हर्दर हर्दर ने सौभागया द्रवय की दरी आने बेहनो पोताना सौभागया ने प्रतिक तरीके हर्दर नो चांग, लक्षमी जीनी पूजा मान अवश्य प्र सौभागया नो प्रतिक छे विजू छे केतकी नो पूल, अत्वाचंपा नो पूल, यह पन स्री जी ने चड़तू ना थी, विष्णु ने प्रिया चे व्रुंदा, तो शिव जी ने चड़ता ना थी, शिव जी ने जो पंचामृत भोग तरीके पन दराविया तो यहमा त तूलसी दल मुकवानू ना थी, अन्ने आपने सत्यनाय नी कथा कई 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 करिये, विष्णु ने लगते कोई पुजन करिये तो तूलसी अवस्योप्यमा, पर शिव जी मा आवती ना थी, शिव जी मा तूलसी ना उप्योग नी कर लेए, पछी जल चड़ाविया आपने क सुकु नारियल तोड़िये, तो एमा थी पाणी निकले, तो ए पाणी पन सिव जी ने चड़ाववानू ना थी, तरोपानू पाणी गणालोको शांती मा ते चड़ा राचे, पन सास्त्रमाय ना उल्लेख ना थी, पन काला चलो पो, एवि रिते सिव जी ने कंकु अने सिं अटुट्यावगर ना अक्षट ना थी आवाँ चुखा बढद लिए अवे घणा, पन्चामृत ने बदू भगवान चड़ाव अभिषय करवा संखनो उप्योग करें, तो वैष्णव मंदिरों मा और क्रस्णो ना मंदिरों मा शंखनो अवस्य उप्योग थाए, कारण क संख चूड नामे राक्षा सतो जे विष्णुनो परम्भक्त अतो इतले एना प्रतिक रूपे संख नो प्रयोग विष्णुना पूजानमा थाये छे पन स्रीव जी नी पूजामा संख बर चे छे छे संख नो उपयोग करवानो नहीं आटली वस्तुवनु ध्यान राखवान जल थी अभिष्यक तेवा भी लोगों शंक्र में जूज करते पर ताबा नो लोटो लेवा नो श्टिल नो लोटो नहीं लेवा नो अच्छा अरो वाज़े संखती बिलकुल नहीं करवानो अभिष्यक जल ये तो बर्ज्य छे ये सिव पूरानमा लखे दी जी वस्तुवन सफेद तल काड़ा तल पन सिव जी आम तो चड़ता न थी काएंके हुत द्रव्य अजे हवन द्रव्य पर गणा लोको पोतानी शांती माटे उप्योग करे चे पछी लाल फूल नहीं चड़ावानों फक्त गुलाब सिवाई गुलाब चड़ावाई पछी चंपो जासूद केवडो नहीं चड़ावान चंदन सफेद चंदन जे आवे सुखण नुप्योव ते चड़ावानों ए सिवाई लाल चंदन जने रक्त चंदन के अचे रतां जड़िनू ते नहीं चड़ावानों आगल आपने बात करियाम लोटो ताबानू पात्र लेव अथवा पितर न ताबा मा राखेलू दूद सिवाई नहीं चड़ानू ताबा मा पात्र मा दूद राखवानू पन आयुरेद पन ना पाड़ा ताबा मा दूद नहीं राखवानू अनने बीजी वस्तु होती चले पूजा बद्धी पूरी थाई जाए पछी बगवान ने प्रदक्षिना क अरधी प्रदक्षिना करवी अरधी प्रदक्षिना एक ला माटी चे वच्ये जे शीवजी ने दूद और पाणि जड तो शीव गंगा के वाई तो ये स्ीव गंगा ने उल्लन गन्न अ थाई ए fasten ले अरधी प्रदक्षिना शीव जी πά शेनी करवीches और अने भ प्रदक्षिना शिव जी नी कर्वी आतली कार्जी राखवानी जरूर श्वे अब पूजाओ जे मको करें चे ते क्या समय पूजाओ थवीजुएने और क्या समय पूजा करवा थी फड़ा इन्जुड़े सिव जी नी पूजा माटे दिवस नो रात नो बनने समय आम तो उपयुग्त छे पन अत्यारे जे सिव राजी आजे छे ते सहजे पांच ने तेविस सुक्रवार्थी 22 सहजे साथ ने पांच सुधी चतूर दसी श्रवण नक्षत्र छे अने व्यतिपात वरियान योग विष् नी करण आ सिव जी नी पूजा माटे ना विशेश दिवस हो जे एटले प्रहर पूजा जे छे के आट प्रहर माती चार रात्री ना प्रहर मा सिव जी नू विशेश पूजन थाए प्रदोश काड़े पूजन थाए पछी निस्तित काड़ रात्रे बार ने सत्ता विश्ती एक ने सत्तर सुधिनों चे ते दर्म्यान स्रीजी नी विषेश पुजा थाई चे चार प्रहर नी चार पुजा एना अलग-अलग समय चे क्या समय प्रतम प्रहर पुजा पछी ज्वीतिय तुतिय ने चार उपवास करवानों हो चे शीवरातिकना अन्य 22 मीं सबार ये 7 वाग प्रदोषकाड गेवाई, त्या थी लईने सवार सुधी नो समय कई शोगाई, सुक्रवार मौनिंग सुर्यो दई सुधी ना समय, हमे त्यारे पूजा करी शकाई, जे लोको विशेश जे भक्तो स्रिवरात्री नी पूजा करता होई, एमना माटे समय वो छे के प्रहर पूज प्रदोषकाड नी पूजन थी लईने पछी प्रहर पूजा सरू करवानी, तरिक प्रहर मा अलग-अलग द्रवियो थी, अलग-अलग मंत्रों थी, चमक नमक वगेरे जे सुधी रुद्राश्टा ध्याई केवाई, एना थी लोको बोली अने सुधी ने अभिशेक अने शीवजी प्रसन्नताने भक्त ने लाब मिले। स्रिवजी ना स्रीवजी ना स्तोत्र एक छे, पुस्पदंत विरचितम, ते ना पाठ कराए, जेमने सामन्य रिते जे बक्त हो ये लोको ने अश्टा जाई रुद्री छे, रुद्री ना पाठ थी स्रिवजी प्रसन्न थाए, आने स्रिवजी ना पूजन नु विधान एम अचे, पर ये बधा न थी करी सकता, ये जे बेद पाठी हो, येमने ये अदिकार छे न ए प्रामाने स्वश्ट उच्चा रंधी थाए, पर स्रिवजी ना स्तोत्र एनो पाठ विशेश करवान हो छे, और ये ना थी अभिशेक स्रिवजी ने थे शके, जेमने स्रिवजी न स्तोत्र न फाउतु हो ये, तो एवा लोको भक्त स्रिव पंचाक्सरी नमा शिवाय मंत्र थी पन अभिशेक पूजन करी सके जे, कितला लोको सडक्षर येटे ओम नमा शिवाय, येम पन स्रिवजी ने नमा मंत्र थी पूजन करी सके. तो महामृत्युन जाई जेपनी वाद्तरी, तो महामृत्युन जाई जेपनी इसु विशिष्टा चाए? हाँ, महामृत्युन जाई मंत्र एटले के एमा बगवान ना त्रम्भक स्वरूपनू आराधन चे, अने एम क्यावाय चे, के महारु जीवन पूर्ण थाए, महारु जे आयुष्ण चे बोगवान, ये पूर्ण थाए, अने पाकेलु खड जेवी रिते पोताना निकड़ी जाई, एर इतनी आ प्रार्थाना चे, एन और थे थाए, के अकाल मृत्यु थातू होई, कोईने मृत्यु नो डर लागतो होई, तो ये मृत्यु ना डर ने दूर करवा माटे आ महा मृत्युन जाई, ये मृत्यु नो जाई प्राप्त थाए, एन और थे हो के मंत्र अपने गणा लोकोपोताना गेरे वगारता हुई, अन्य मंत्र ना पुस्तकों मा थी माडीने गणी जगिया है वागतों होचे। इल्ए अहे बोलोँ जरूरी नहीं। त्रम्भक मंत्र के वहाई। अन्य ए मंत्रर ना ज्वर प्ति मानसने मनने शांति मले यहना कारने आयुष्यमा बृद्धी थाई, तो जारे मन ने शांती होई, तो तो तमारा मन मा शांत थाई, प्रक्ता अभिसरान बहुँ सारी रिते थाई, सरीर ना बदा अवयवो, ने ए प्रकार्निक कसरत मड़े, जे स्वासनी, ए मंत्र बोलता स्वासनी कसरत थाई, ने एना थी आपन मन ने शांती मले, ने मन नी शांती थी, आयुष्यला मुथाई, तो महमृत्युन जे आपनो विशेस महिमा छे, शीवजी ने नीलकन पन कहें छे, ये बहु जानीती कथा छे, शीवजी एवा देव छे, कि जे असूरों ने सूरे ले देवताव बन्ने ना पूज्य छे, आ अमरूतनी प्राप्ती थाए आपनने, तो आपने अम अर्थाई जेए, ये आपने आज विश्वना जे सुरुष्टी ना भोग भोगवाई, आने आपने राज्य करी शक्ये, तो बन्ने मड़ी आने जारे आपने समुद्रम अंथन करिऊ, त्यारे, एमा बदार अतनो निक तो बद्धा विचार करें कि आने तो कोई जिर्वी शक्ये नहीं, कांकि ए विश्वना फैलावा नहीं थावा जुए, एले एक जग्याए स्थीर करी दे उपड़, तो इना माटे देव अने दानव, बन्ने, शीव जीना सर ने गया, शीव जी बोड़ा ना थ, तो बगव शीव जी ए विशलाई पोताना कंठ मा धारण करें, नती पेट मा जवा दीदू, नती मों मा राकें, एटले एमने नील कंठ के वाई, कांके विश्वना कलर नील, भूरो लीलो होई, एटले नील कंठ के वाई, आपड़ा देश मां बार एवा जोतिलिंगों छे, जेनी दर विशेक करी शेके, तो कदा जा माना पोताक्ष प्रोक्ष प्राप्तर, एन विशेक थोड़ू करें, तो स्रीव जी ना द्वादस जोतिलिंग छे, बार आधित्या छे, एवा बार जोतिलिंग छे, तो एमा सोमनाथ ये सोवराष्टर मा छे, मलिकार जुण, ते साहिल कुर खांच्या, उज्जन्थी नजीकद छे मालवाहमा, तेने उमकारेशवर, अमलेशवर, ये बनने, वे शीलिंग छे, पन सवरूप एक गनाई छे, ते उमकारेशवर क GLORIA Candiff, नवदान ददर माल्डवाःच्या, पछे, आपने जानिये चे, बादरी केदार नी यात्रा रिय क यहां तो एहमा केदार नाथ चे केदार नाथ नूसी लिंक छे ते हिमालाह मां मंदाके नी नदी नी नजीक मां छे रची भीमाशंकर भीमाशंकर के वाय चे चट्टू जोती लिंक ते महाराष्ट मां छे सहयादरी ना पाढ़ों नी वच्चे पूना थी लगबग 200 चे ते 802 विश्वनाथ नू ए जोती लिंक छे एनू पन पूजन सतत करवा मां आव चे यहाद नासीक मां त्रम्बकेश्वर चे परली वाइद्यनाथ जहरकंड मां छे यहां केवाय चे के हैद्राबाद पासे पन परली वाइद्यनाथ नू स्थान चे एटले एरीते आ व ज़ते बासे विश्वर चे पत्रम मां और परले मेल्ट ऊ संप धू जहाद परली वाइद्यनाथ यहारस्व रमीश्वर चे आड़े यहां द्रेलंगाण मां दूसमेश्र चे जहा यहां डिरूर примा-जynen कि स्रीव जी विराज मांचे विरीते, तो यहां कोईपन जग याई पूजन करे, तो यहने स्रीव पूजन नुँ खड़ मले छे, आरीते जो ही है, तो स्रीव जीना जे बार जोती लिंक छे, यह आपनने बार मासमा जे कई शांती जोईए, जे सुख जोईए, यह आपे यह शीव लिंग नी बार जूती लिंग नी कथा चे कि जे दरेक एहनी कथाओ पन सांपड़वन महां आवे चे अन्ने कथाओ दरेक नो अलग-अलग महात्मिय चे एले जेतेश थड़े जारे कोई पुन्यकार्या थयू होए त्यारे स्रीव जी त्यां प्रगट था आचे तो पं शीव रात्री एक कल्यान करना नी रात्री छे शीव जी कोईना प्रत्य मनमा द्वेश के वेरभाव राखता न थी ले शीव जी एमच सिख्वे के शांत रहू मनने खुशी मा राकवू सीव जी मस्तिमार रहनारा जिए वहरागी छे ये स्मसान मारे अने भस मा चोड़ें वस्तरण ही जरूर नहीं के तमें वदी लाल्सा हो थी मुखत थाओ मारे आज विए मारे पेलू जोई ए जोई ए आपन ने जोई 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 ए ना थी आपने पच्छी नों भावे के कई न थी मारी पासे कई न थी आजे तमें करोड़ पती ने के अवज पती ने पूछ आजे तो वायडकेम छे सूचे तमारी माए तहे कई नथी भाए आजे तो आजे व मारे तो सो करोड़ पर पहुंचा आजोई पांच करोड पर पहुंचे आजोई ऑजोई तो यह जोई ख्याल कर पर ने तरफ तारू मन लाई जय अपनी पास से बगवान आपने लों देह मन चे बुद्धी चे हाथ पग बदू चे तो एनो उप्योग करी अने छे छे करता जी तो बगवान आपने बदूज शीव जी आपशे आपणी चाओ पूर्ण करशे अने आपणा जीवन मा खुशी सुग समरुद्धी आपसे अई हीक कल्यान थाशे न साथे साथे मोक्ष प आपने ए रिते परम शांती नी फ्राप्तिया शीवरात नी मत आई ए पूजा बगवन नी आपने पड़े इवी अभ्यर्थनाने शुभासी गुवादे तमस्का जैसे बसंद की हवा चलते ही सुनी डालिया खिल उठती है वैसे ही शीव का नाम लेने से आत्मा में आनन की गंगा बै उठती है शीव का नाम ही अंगिनत सुखो का उद्गम है उनका ध्यान ही जन्म का दुख हरने के लिए परियात है विसाक्षात उनके निवास्थल के दर्शन हो जाए तो इसे परन सौभा के ही कहा जा सकता है जैसे बसंद की हवा चलते ही सुनी डालिया खिल करने से आत्मा में आनन की गंगा बै उठती है शीव का नाम ही अंगिनत सुखो का उद्गम है उनका ध्यान ही जन्म का दुख हरने के लिए परियात है विसाक्षात उनके निवास्थल के दर्शन हो जाए तो इसे परन सौभा के ही कहा जा सकता है महाश्यवरातरी को लेकर बगवान शीव से जूरी कुछ मान्यताएं प्रचीट है ऐसा माना जाता है कि इस विशेश दिन ही ब्रह्मा के रूद्र रूब में मद्धिरातरी को बगवान शंकर का अवतरन हुआ था वहीं यह भी मान्यता है कि इस दिन भगवान शीव ने तांडव कर अपना तीसरा नेतर खोला था और भ्रमान को इस नेतर की जुआला से समाप्त किया था इसके अलावा कई स्थानों पर इस दिन को भगवान शीव के विवा से भी जोड़ा जाता है और ये माना जाता है कि इसी पावन दिन बगवान शिव और मा पार्वती का विवा हुआ था वैसे तो प्रतिक माह में एक शिवरात्री होती है परन्तु फाल्गुन माह की कृष्ण चतुरदशी को आने वाली इस शिवरात्री का अत्यंत मात्व है इसलिए इसे माह शिवरात्री कहा जाता है वास्तर में माह शिवरात्री भगवान भुलिनात की आराधना का ही परवा है जब धर्मत्रिमी लोग मादेव का गिदी विदान के साथ पूजन अर्चन करते हैं और उनसे आशिरवाल उतरात करते हैं इस दिन शीव मंदिरों में बड़ी संख्या में भक्तों की भीर उमड़ती हैं, जो शीव के दर्शन पूजन कर खुद को सवभाक्यशाली मानते हैं। माशी राती के दिन शीव जी का विबिन पवित्र वस्तों से पूजन एवं अभिशेव किया जाता है। और बीव पतर गतुरा अभीर गुलाल बेर उमबी आली अरपित किया जाता है। भगवान शीव को भांग बेहत प्रिया है, अतहर कई लोग उन्हें भांग भी चड़ाते हैं। दिन बर उपवास रखकर पूजन करने के बाद शाम के समय लोग फरहार किया जाता है। आज महाशिवराती के इस पावन अवसर पर हम कुछ विशेश लोगों से कुछ खास बातचीत करेंगे और समझेंगे कि इस पवित्र दिन की क्या विशेश महिमा है।